साल 2020 की शुरुआत तक पूरी दुनिया में 4.5 अरब लोग इंटरनेट का इस्तिमाल कर रहे हैं ऐसे में इतना तो साफ हो गया कि कम से कम चार अरब लोग तो स्मार्ट फोन तो करते ही होंगे कई बार आपके साथ ऐसा हुआ होगा कि कोई फोटो आपने डिलीट कर दी हो लेकिन बाद में आपको उसकी जरूरत पढ़ गई हो तो चलिए आज हम आपको तीन तरीके बताते हैं जिनकी मदद से आप स्मार्ट फोन से डिलीट हुई फोटो को फिर से वापस पा सकते है सभी एंड्रोइट फोन में गूगल का फोटो जैप होता है गूगल फोटोज में फोटो बैकप का भी ऑप्शन होता है जिसकी मदद से आप गूगल ड्राइब पर फोटो का बैकप भी ले सकते हैं यदि गूगल फोटोज से फोटो डिलीट हो गई है तो आप परिशान ना हो एप को ओपन करें और साइज मीनू से ट्रैश या बिन को सलेक्ट करें वहाँ आपको सभी डिलीट हुई तस्वीरे मिल जाएंगी अब जिन फोटो को वापस पाना चाहते हैं उन्हें सलेक्ट करें रिकवर कर ले साट दिन से पहले डिलीट हुई तस्वीरे नहीं मिलेंगी यदि आपने अपने एंडरोइट फोन या फोन में मौझूद में मेमरी कार्ड से फोटो को डिलीट कर दिया है यदि मेमरी कार्ड से फोटो डिलीट हुई है तो मेमरी कार्ड को फोन से निकाल कर किसी कार्ड रीडर की मदद से कम्प्यूटर में लगाएं और किसी भी रिकवरी सौफ्ट्वेर से आप फोटो वापस पा सकते हैं क्योंकि डिलीट हुए डाटा मेमरी कार्ड में तब तक रहते हैं जब तक कोई अन्य डाटा उसमें कौपी नहीं किये जाते हैं रिकवरी के लिए आप कम्प्यूटर में इसस डेटा रिकवरी विज़र्ड डाउनलोड कर सकते हैं एंड्रोइट फोन में फोटो रिकवरी के लिए सबसे बहतरीन अप डिस्क लिगा है इस एप को आप गूगल प्ले स्टोर से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं इस एप से आप डिलीट हुए वीडियो भी वापस पा सकते हैं यदि आप फोटो और वीडियो के अलावा कुछ और वापस पाना चाहते हैं तो आपको पैसे देने होंगे हाला कि यह उन्हीं फोटो को रिकवर करता है